नमस्कार दोस्तों, मैं स्वप्निल। आज 14 अक्टूबर 2022 है। बात करेंगे पाम तेल के आयात बढ़ने की उम्मीद के विषय में। प्रतिस्पर्धी सोया तेल की तुलना में पाम तेल पर मिल रहे ऊँचे डिस्काउंट की वजह से आने वाले दिनों में इसका आयात बढ़ने की उम्मीद व्यक्त की जा रही है। व्यापारिक और औद्योगिक सूत्रों ने ये उम्मीद जताते हुए कहा है कि कीमत के प्रति संवेदनशील आम उपभोक्ताओं को देखते हुए आयातक आने वाले समय में पाम तेल का आयात बढ़ाने पर विचार कर रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय बाजार की जानकारी रखने वाले कई व्यापारियों ने बताया कि लागत, बीमा और ढुलाई सीआईएफ आधार पर भारत को नवंबर शिपमेंट के लिए पाम तेल की कीमत 941 डॉलर प्रति टन पर बोली जा रही है। इसकी तुलना में क्रूड सोया तेल की कीमत तेरह डॉलर प्रति टन बताई जा रही है। उन्होंने बताया कि इन दोनों प्रमुख खाद्य तेलों की कीमत में ये 423 डॉलर प्रति टन का अंतर बीते करीब एक दशक का सबसे बड़ा है। उन्होंने आगे बताया कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सूरजमुखी तेल की कीमत 1400 डॉलर प्रति टन के आसपास बनी हुई है। एक वर्ष पूर्व की आलोच्य अवधि में सोया तेल की तुलना में पाम तेल पर डिस्काउंट 100 डॉलर प्रति टन के आसपास बना हुआ था। एक अग्रणी आयातक ने अपनी पहचान उजागर नहीं करने की शर्त पर बताया कि नवीनतम डिस्काउंट की वजह से प्रमुख पाम तेल उत्पादक देशों में करीब करीब हर देश की पाम तेल में मांग बढ़ रही है, चाहे मानवीय खपत के लिए फिर बायोफ्यूल के लिए आयातक पाम तेल की अधिक से अधिक मात्रा की खरीद कर रहे हैं। एक अन्य आयातक ने कहा कि विश्व में पाम तेल का सबसे बड़ा उत्पादक इंडोनेशिया अपने स्टॉक में कटौती करने के लिए कई प्रयास कर रहा है। इसकी वजह से पाम तेल की कीमत दबाव में बनी हुई है, जबकि सोया तेल जैसे प्रतिस्पर्धी खाद्य तेलों की कीमत बढ़ती जा रही है। ज्ञातव्य है कि बीते जुलाई महीने के अंत में इंडोनेशिया का पाम तेल स्टॉक बढ़ता हुआ उनसठ दशमलव एक शून्य लाख टन पर जा पहुँचा था। एक वर्ष पूर्व के आलोच्य महीने में इसकी करीब 40 लाख टन मात्रा का स्टॉक था। स्टॉक बढ़ने का प्रमुख कारण ये है कि जकार्ता ने चालू वर्ष 2022 की पहली छमाही में निर्यात पर रोक लगा दी थी। एक व्यापारी ने कहा कि कीमत में हाल ही में आई मंदी की वजह से भारत, पाकिस्तान, यूरोप तथा बांग्लादेश जैसे पाम तेल के प्रमुख खरीदार आगामी दिसंबर महीने में समाप्त होने वाले तिमाही के दौरान शिपमेंट के लिए अपनी अपनी खरीद बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित हुए हैं।
एक अन्य आयातक ने बताया कि बीते सितंबर महीने में भारत का पाम तेल आयात उछलता हुआ 12 लाख टन पर जा पहुंचा, जो कि एक वर्ष का सबसे ऊंचा है। उन्होंने आगे बताया कि दिसंबर 2022 में खत्म होने वाली तिमाही में पाम तेल का आयात बढ़ता हुआ 30 लाख टन के स्तर को भी छू सकता है। उन्होंने आगे बताया कि पाम तेल समेत खाद्य तेलों के कुल आयात में होने वाली संभावित वृद्धि की वजह से घरेलू बाजारों में भी विभिन्न खाद्य तेलों की कीमत पर दबाव बढ़ने का अनुमान है। हालांकि आने वाले समय में इन तेलों की थोक कीमत की मंदी या तेजी देश में प्रमुख रबी तिलहन, सरसों की बिजाई और मौसम पर भी निर्भर रहेगी। तो Ajayastromoneyguru देश का पहला एस्ट्रो फाइनेंशियल डिजिटल चैनल है जो बयालीस कमोडिटीज और पांच मार्केट पर लगातार अपडेट विश्लेषण देता है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। किसी भी अग्रिम विशेष रिपोर्ट के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने के लिए नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए हुए हैं।